Hello dear students and parents, आज आपके लिए बहुत ही खुशखबरी है। जो छात्र छात्राएँ कृषि विषय लेके और अपना अध्ययन करना चाहते हैं कक्षा 11 और 12 में, उनमें से जो छात्राएं हैं उनके लिए सबसे बड़ी खुशखबरी है। आपको पता होगा कि जो महिलाएं हैं वो कृषि जो व्यवसाय है इसमें विभिन्न प्रकार के कार्य होते हैं, जैसे पौधरोपण का कार्य होता है, सिंचाई का कार्य होता है, उर्वरक देने का कार्य होता है, खरपतवारों को निकालने का कार्य होता है, पौध संरक्षण का कार्य होता है, कटाइयों का कार्य होता है, इसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। तो इसी उद्देश्य में महिलाओं के योगदान को सशक्तिकरण करने के लिए जो राजस्थान सरकार है उसने योजना स्टार्ट की है, जिसमें 2009 से योजना का प्रारंभ कर रखा है। लेकिन अभी जो 2023 का बजट है, इस बजट में जो कृषि संकाय लेके और कक्षा 11, 12 व बीएससी agriculture, बीएससी एमएससी, बीएससी के बाद में एमएससी agriculture और एमएससी के बाद में पीएचडी कर पीएचडी agriculture से करने के लिए सरकार की तरफ से उनको प्रोत्साहन राशि दी जाएगी, जिसके कारण जो महिलाएं हैं उनका राज्य और देश का जो विकास है उसमें महत्वपूर्ण योगदान होगा और जो परिवार है उसकी भी जो आय है उसमें महत्वपूर्ण योगदान होगा। तो इसी योजना के ऊपर आज अपन डिस्कस करने वाले हैं। महत्वपूर्ण जो टॉपिक है वो है कि इस योजना का लाभ कौन सी छात्राएं ले सकती है, वह इसकी क्या रिक्वायरमेंट है, इसकी संपूर्ण जानकारी आज अपन प्राप्त करेंगे इस वीडियो में। तो सबसे पहले बात करते हैं अपन जो राजस्थान सरकार है इसने कृषि छात्राओं को कृषि संकाय से कक्षा 12 और जो ग्रेजुएशन है उसको पूरा करने के लिए इस योजना के अंतर्गत और बढ़ावा दिया है, जिसमें जो ये योजना है इस योजना का मुख्य उद्देश्य क्या है कि जो कृषि संकाय है उसमें अध्ययन करने वाली छात्राओं को आर्थिक सहायता प्रदान करना है मुख्य उद्देश्य, जिससे क्या होगा, आर्थिक तंगी के चलते के कारण जो छात्राएं अपनी पढ़ाई अधूरी छोड़ देती है वो अब अधूरी नहीं छोड़ पाएगी। इसके अलावा ये योजना छात्राओं को आर्थिक पक्ष में सुधार लाएगी, जिससे कि उनकी स्थिति मजबूत होगी और जो आत्मनिर्भर है उसके ऊपर इनका महत्वपूर्ण भागीदारी रहेगी। इसके अलावा जो राज्य में कन्या शिक्षा को बढ़ावा मिल रहा है उसमें भी ये योजना महत्वपूर्ण भागीदारी निभाने वाली है। इसके बाद में जो छात्राएं हैं वो इस योजना का लाभ लेके और आत्मनिर्भर हो सकती है। योजना के अंतर्गत जो प्रदान की जाने वाली आर्थिक सहायता है वो कितनी है, सबसे महत्वपूर्ण बात है जो कक्षा 11 और जो 12 में पढ़ने वाली छात्राएं हैं उनको प्रति वर्ष पंद्रह हजार रुपये मिलने वाले हैं। कक्षा 11 में पंद्रह हजार रुपये और कक्षा 12 में पंद्रह हजार रुपये मिलेंगे। इसके अलावा जो छात्राएं BSc agriculture, BSc horticulture, BSc forestry, BSc fisheries से कंप्लीट करती है उनको प्रति वर्ष पच्चीस हजार रुपये छात्रवृत्ति के रूप में उपलब्ध होंगे। इसके अलावा ऐसी छात्राएं जो एमएससी agriculture और पीएचडी agriculture से कंप्लीट करती है उनको प्रति वर्ष चालीस हजार रुपये प्राप्त होने वाले इस योजना के अनुसार। इस योजना में कौन सी छात्राएं इस योजना की पात्रता होंगी, यानी कौन सी छात्राएं इस योजना के लिए अप्लाई कर पाएगी, जिसके निम्न पॉइंट है। जो आवेदक ऐसी छात्राएं जो इस योजना का लाभ लेना चाहती है वो छात्रा राजस्थान राज्य की स्थायी निवासी होनी चाहिए सबसे पहले। इसके अलावा जो लाभार्थी छात्रा है, जो छात्रा आवेदन करना चाहती है वो छात्रा होनी चाहिए, यानी कि ये योजना लड़कों के लिए, छात्रों के लिए नहीं है, केवल ये योजना किसके लिए, छात्राओं के लिए है। नेक्स्ट, लाभार्थी को मान्यता प्राप्त, यानी जो छात्राएं हैं चाहे वो सरकारी स्कूल में पढ़े, चाहे प्राइवेट स्कूल में पढ़े, चाहे वो सरकारी कॉलेज में पढ़े, चाहे वो प्राइवेट कॉलेज में पढ़े, कुल मिला के यानी कि जो मान्यता प्राप्त है वो संस्थान होना चाहिए, उसमें अध्ययनरत होनी चाहिए, वही छात्रा इस योजना के लिए अप्लाई कर सकती है। इसके अलावा जो छात्रा का है वो विषय कौन सा होना चाहिए, कृषि संकाय होनी चाहिए, यानी agriculture सब्जेक्ट होना चाहिए। ऐसी कौन सी छात्राएं हैं जो इस योजना के लिए अपात्र रहेगी, उनके सबसे पहला है जो छात्राएं गत वर्ष यानी पिछले वर्ष में फेल हो गई है। सपोज कीजिए कोई छात्रा इलेवेंथ कक्षा पास करने के बाद में ट्वेल्थ कक्षा में आ जाती है और वो ट्वेल्थ कक्षा में फेल हो जाती है और वो वापस ट्वेल्थ कक्षा कर रही होती है, तो उस छात्रा को ट्वेल्थ कक्षा में इस योजना का लाभ नहीं मिलेगा।
नेक्स्ट, जिन छात्राओं ने श्रेणी सुधार हेतु उसी कक्षा में पुनः प्रवेश लिया है, सपोज कीजिए कोई छात्रा है ट्वेल्थ पास कर लेती है, उसके परसेंटेज बनते हैं सत्तर परसेंटेज, लेकिन वो वापस उसी कक्षा में प्रवेश लेके और अपने परसेंटेज को इंक्रीज करना चाहती है, तो उसको दूसरी बार में ये स्कॉलरशिप प्रदान नहीं की जाएगी, वो भी अपात्र मानी जाएगी। जिन बालिकाओं द्वारा अपनी पढ़ाई बीच में छोड़ दी गई है वो बालिकाएं भी इस योजना का लाभ नहीं ले सकती। अर्थात इसमें वही छात्रा इन्वॉल्व हो पाएगी या वही छात्रा इस योजना का लाभ ले पाएगी जो छात्राएं कंटिन्यू पढ़ाई कर रही है। इस योजना में अप्लाई करने के लिए कौन-कौन से दस्तावेज की आवश्यकता रहेगी, जो कि है सबसे पहले चाहिए जन आधार कार्ड होना चाहिए। इसके अलावा स्थायी प्रमाण पत्र यानी कि मूल निवास होना चाहिए राजस्थान का। इसके अलावा छात्रा की पिछली मार्कशीट, जो पिछली कक्षा पास करके आई है उसकी मार्कशीट होनी चाहिए उसके पास में। इसके अलावा नियमित विद्यार्थी होने का आईडी कार्ड या संस्था प्रदान का प्रमाण पत्र होना चाहिए, यानी कि जिस भी स्कूल में या जिस भी महाविद्यालय में वो पढ़ रही है उसका आईडी कार्ड होना चाहिए। नेक्स्ट, श्रेणी सुधार हेतु प्रवेश नहीं लेने का प्रमाण पत्र होना चाहिए, यानी कि वो कैटेगरी जो श्रेणी सुधार कर रहे हैं उसमें इन्वॉल्व नहीं होने चाहिए। नेक्स्ट, जो बैंक खाता है वो स्वयं का होना चाहिए, क्योंकि इस योजना में जो उसकी बैंक डायरी है उसकी फोटोकॉपी लगेगी और उसी अकाउंट में यानी कि पर्सनल अकाउंट में जो, अ, योजना का जो, अ, पेमेंट है वो उसी के बैंक अकाउंट में ट्रांसफर किया जाएगा। पासपोर्ट साइज फोटो होनी चाहिए, मोबाइल नंबर होने चाहिए। यदि कोई त्रुटि रह जाती है तो उस मोबाइल नंबर पे उसको सूचना प्रदान की जाएगी। इस योजना का जो आवेदन है वो कैसे करें, तो सबसे पहले जो ई मित्र है वहाँ पे आप जा सकते हैं और वहाँ पे जो राज किसान जो वेबसाइट है वहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। यदि ये समझ में नहीं आता है तो जहाँ अध्ययनरत है वहाँ पे, चाहे स्कूल हो चाहे महाविद्यालय हो कॉलेज हो, वहाँ पे जो भी संस्था का मालिक है उससे कांटेक्ट करें और उनके थ्रू जो है इस योजना में आवेदन करें। अभी जो 2023 और 2024 का जो सेशन है उनके लिए 31 अक्टूबर तक इस योजना के लिए अप्लाई करना जरूरी है। तो इस योजना में समय रहते हुए अप्लाई करें और जो तंगी आती है पढ़ाई करने में, उस तंगी को दूर करने के लिए ये योजना महत्वपूर्ण साबित होने वाली है। तो जो छात्राएं पैसों के कारण अपनी पढ़ाई नहीं कर पा रही है, ऐसी छात्राएं इलेवेंथ और ट्वेल्थ कक्षा में कृषि विज्ञान agriculture सब्जेक्ट को सिलेक्ट करके और इस योजना का लाभ ले सकती है और अपनी पढ़ाई को कंप्लीट कर सकती है। यदि ये योजना इलेवेंथ और ट्वेल्थ कक्षा में अप्लाई कर लेते हैं इस योजना को, तो इसके बाद में बीएससी agriculture में एडमिशन लेके और प्रति वर्ष पच्चीस हजार रुपये छात्रवृत्ति के रूप में मिलेंगे। और एक विशेष बात, जो छात्र छात्राएं, जो ऐसी छात्राएं हैं जो जिनको जो समाज कल्याण विभाग छात्रवृत्ति देता है, वो छात्रवृत्ति अलग मिलेगी और ये छात्रवृत्ति कृषि विभाग के द्वारा दी जाती है। अतः दो छात्रवृत्तियां मिल सकती है उनको, कृषि विभाग की तरफ से अलग मिल रही है और समाज कल्याण विभाग है उसकी तरफ से अलग मिल रही है। ये सभी छात्राओं के लिए उपयोगी है, चाहे वो छात्रा जनरल कैटेगरी की हो, ओबीसी कैटेगरी की हो, एससी कैटेगरी की हो या एसटी कैटेगरी की हो, यानी कि किसी भी कैटेगरी की छात्रा है, सभी प्रकार की छात्राओं को ये योजना उपलब्ध होने वाली है। इसमें कैटेगरी का कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं है। जिस भी छात्रा के agriculture सब्जेक्ट है उन सभी छात्राओं को ये योजना में जो प्रोत्साहन राशि बताई गई है, इलेवन ट्वेल्थ में पंद्रह हजार रुपये प्रति वर्ष, बीएससी agriculture में पच्चीस हजार रुपये प्रति वर्ष और एमएससी और पीएचडी में है चालीस हजार रुपये प्रति वर्ष। ये योजना पहले भी चलती थी, लेकिन पहले इलेवन ट्वेल्थ में मिलते थे पाँच पाँच हजार रुपये प्रति वर्ष मिलते थे और बारह हजार रुपये मिलते थे बीएससी में और पंद्रह हजार रुपये मिलते थे एमएससी और पीएचडी में। लेकिन इस राशि को बढ़ा के अब कर दिया गया है इलेवन ट्वेल्थ में पंद्रह हजार रुपये, बीएससी में पच्चीस हजार रुपये और एमएससी पीएचडी में चालीस हजार रुपये प्रति वर्ष कर दिए गए हैं। तो इस योजना का अवश्य लाभ ले और इलेवेंथ और ट्वेल्थ कक्षा में agriculture सब्जेक्ट को चुन के और अपना भविष्य सुनिश्चित करें। Thank you.